तो सबसे पहले गाइस मैं आप लोगों को यहाँ पे प्रूफ दिखा देता हूँ कि अगर आप लोग इस वेबसाइट पे अपना पेज क्रिएट करते हो, अपनी प्रोफाइल क्रिएट करते हो lazypay लेटर की लिमिट बैंक में ट्रांसफर करने के लिए, तो किस प्रकार से आपको ऑप्शन मिलने वाला है। जो कि यहाँ पे देख सकते हो कि मैंने एक पेज क्रिएट कर रखा है और मुझे यहाँ पे पे लेटर का ऑप्शन दिया जा रहा है। तो अगर आप भी अपने lazypay लेटर की लिमिट बैंक में ट्रांसफर करना चाहते हो तो वीडियो को कंटिन्यू देखते रहिए, क्योंकि इस वीडियो में गाइस मैं आप लोगों को कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूँ कि किस प्रकार से आप लोग इस वेबसाइट पर आके अपना एक खुद का प्रोफाइल क्रिएट करेंगे, उसमें पेमेंट का ऑप्शन लगाएंगे और किस प्रकार से अनलिमिटेड lazypay लेटर की लिमिट बैंक में ट्रांसफर करेंगे। जैसा कि पिछली वीडियो में गाइस मैंने आप लोगों को एफ Pay वॉलेट के बारे में बताया था कि एफ Pay वॉलेट में नया अपडेट आया है, अगर आप लोगों को lazypay लेटर की लिमिट बैंक में ट्रांसफर करना है तो आप लोग उस एप्लीकेशन के थ्रू ट्रांसफर कर सकते हो। लेकिन वहाँ पे गाइस मैंने ये भी कहा था कि अगर वो एप्लीकेशन आपके लिए वर्क नहीं करती है तो आप लोग मुझे कमेंट करके बोल सकते हो, मैं आप लोगों के लिए नेक्स्ट एप्लीकेशन बता दूंगा जिससे कि आप लोग lazypay लेटर की लिमिट काफ़ी आसानी से बैंक में ट्रांसफर कर सकते हो। अब गाइस यहाँ पे मैं आप लोगों को सबसे पहले प्रूफ ही दिखा रहा हूँ, जो कि देख सकते हो कि मैंने एक payment page क्रिएट कर रखा है, अपना खुद का payment page क्रिएट कर रखा है, अपनी खुद की प्रोफाइल बना रखी है। और यहाँ पे पेमेंट वाले ऑप्शन पे जैसे ही मैं आ रहा हूँ तो यहाँ पे देख सकते हो कि पे लेटर का भी ऑप्शन मिल रहा है, जो कि अगर हम पे लेटर पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे देख सकते हो कि lazypay का और आईसीआईसीआई बैंक का जो पे लेटर है, इन दोनों पे लेटरों के ऑप्शन अभी फिलहाल आप लोगों को इस मर्चेंट के पेज पे मिलने वाले हैं। तो अभी हम क्या करते हैं कि डायरेक्ट चलते हैं उस वेबसाइट पर और आपको बताते हैं कंप्लीट प्रोसेस कि किस प्रकार से आपको वेबसाइट पर विजिट करना है, किस प्रकार से आपको अपनी प्रोफाइल क्रिएट करना है, किस प्रकार से पेमेंट का ऑप्शन लगाना है और किस प्रकार से ट्रांजेक्शन करके उस अमाउंट को अपने बैंक में ट्रांसफर करना है। बस आप लोगों से रिक्वेस्ट यही है कि आप लोग वीडियो को विदाउट स्किप करे हुए कंटिन्यू देखते रहिए। अभी हम क्या करते हैं कि चलिए फटाफट से उस वेबसाइट को ओपन करते हैं और आपको बताते हैं कि उस वेबसाइट पे आपको जाना कैसे है, उसका लिंक कैसे मिलेगा, किस प्रकार से अकाउंट वगैरह क्रिएट करना है। तो सिंपली गाइस मैंने वेबसाइट को ओपन कर लिया। आप लोगों को इस वेबसाइट का लिंक डायरेक्ट वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप लोगों को कहीं पे भी इस वेबसाइट को सर्च करने की ज़रूरत नहीं है। तो आप लोग सिंपली वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे जो लिंक है उस पर क्लिक करके इसको ओपन कर लेंगे। अब इसको ओपन करने के बाद गाइस आपको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। तो अभी आपने क्या करना है कि सिंपली इस वेबसाइट पे नॉर्मली साइन अप वगैरह कर लेना है आपको, ठीक है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को लिंक मिलेगा, उस पर क्लिक करके आप लोग सिंपली इस पर साइन अप कर लेंगे। कोई लंबा चौड़ा प्रोसेस नहीं है, कोई भी केवाईसी नहीं करना है आप लोगों को, ठीक है। साइन अप करने के बाद गाइस आप लोगों के सामने इस प्रकार का ऑप्शन आ जाएगा। अब इसके बाद आपने क्या करना है, सिंपली गाइस यहाँ पे देख सकते हो कि ऐड का ऑप्शन आ रहा है, जो यहाँ पे जो ऐड ब्लॉक का ऑप्शन आ रहा है आपने सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद गाइस आपको काफ़ी सारे ऑप्शन मिल जाएंगे, ठीक है। आप यहाँ पे नॉर्मली सिर्फ अपने पे लेटर की लिमिट बैंक में ट्रांसफर करने के लिए इस वेबसाइट का यूज कर रहे हो, अदर किसी यूज के लिए अगर आप यूज़ कर रहे हो तो वो अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे सर्च कर सकते हो, ठीक है। लेकिन मैं सिंपली आप लोगों को ये इसलिए बता रहा हूँ कि आप अपने lazypay लेटर की लिमिट बैंक में ट्रांसफ़र कर पाएँ। तो यहाँ पे गाइस आपको काफ़ी सारे ऑप्शन मिलेंगे, वीडियो, म्यूजिक, डॉक्यूमेंट, प्रोडक्ट वगैरह, बुक्स वगैरह के। लेकिन अपने को यहाँ पे क्या करना है, कि अपने को पे लेटर की लिमिट बैंक में ट्रांसफ़र करने के लिए सिर्फ इस साइट को यूज करना है, तो आपको यहाँ पे दो ऑप्शन यूज करने हैं। या तो यहाँ पे आप रेज फंड का ऑप्शन यूज कर सकते हो या पेड कमेंट का जो ऑप्शन आ रहा है इनका यूज कर सकते हो। लेकिन मैं आप लोगों को यहाँ पे रिकमेंड करूँगा सिंपली रेज फंड वाला, क्योंकि आप अदर भी ऑप्शन पे जा सकते हो लेकिन इस पर थोड़ा प्रोसेस लंबा हो जाएगा। यहाँ पे कुछ नहीं करना है, जो रेज फंड का ऑप्शन आ रहा है आपने सिंपली इस पर क्लिक कर देना। इस पर क्लिक करने के बाद अगर आपको नया payment page क्रिएट करना है तो नीचे देख सकते हो क्रिएट New payment page, ठीक है। अगर आपने पहले से कोई पेज क्रिएट कर रखा है तो यहाँ सेलेक्ट का ऑप्शन आ रहा है, आप इस पर क्लिक करके सेलेक्ट कर सकते हो। लेकिन चलिए मैं यहाँ पे नया से अकाउंट क्रिएट कर लेता हूँ, यानी कि नया payment page क्रिएट कर लेता हूँ। तो नीचे देख सकते हो क्रिएट New payment page का ऑप्शन आ रहा है, आप सिंपली इस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे सबसे ऊपर ही आपने एंटर कर देना है नाम, जो भी नाम आपने रखना है, ठीक है। अब पेज का ग्रुप का जो भी है सिंपली आपने नाम यहाँ पे एंटर करके उसके बाद कैटेगरी में यहाँ पे कुछ भी डाल सकते हो, जैसे कि मैं फाइनेंस कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पे आपको एक फोटो अपलोड करना है, आप चाहो तो वीडियो अपलोड कर सकते हो या कोई सी भी इमेजेस अपलोड कर सकते हो। तो, तो यहाँ पे गाइस मैंने एक प्रोफाइल फोटो भी अपलोड कर दिया, ठीक है। उसके बाद गाइस यहाँ पे आपने नीचे आ जाना है। अगर आप यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में कुछ लिखना चाहो तो वो भी लिख सकते हो कि आप जो है इस साइट को किस लिए बना रहे हो, क्या बेनिफिट वगैरह, मतलब कुछ। इसको एंटर करने के बाद आपने क्या करना है, सिंपली चेकआउट का ऑप्शन आ रहा है, ये देख सकते हो, आपने सिंपली इस पर क्लिक कर देना। अब गाइस यहाँ पे मेन चीज़ यहाँ पे आती है कि आपको जो आप ये पेज क्रिएट कर रहे हो, जो भी आप रेज फंड का जो पेज क्रिएट कर रहे हो, इस पे आपको प्राइस कितना रखना है, यानी कि आप फिक्स प्राइस रखना चाहते हो या फिर यहाँ पे मिनिमम या फिर मैक्सिमम, जिससे कि कस्टमर अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे प्राइस एंटर करके वो पेमेंट कर पाए। अगर आप फिक्स अमाउंट रख देते हो तो वो अमाउंट फिक्स हो जाता है, जितना अमाउंट आप यहाँ पे एंटर करते हो उतना ही अमाउंट फाइनली पेमेंट करना होता है, ठीक है। तो अभी यहाँ पे हम क्या करते हैं कि यहाँ पे जो है दूसरा वाला कस्टमाइज़ वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेते हैं, जिससे कि हम जो है कम या फिर ज़्यादा पेमेंट अपने अकॉर्डिंग कर पाएँ। उसके बाद यहाँ पे मिनिमम अमाउंट, यानी कि आप कितना मिनिमम अमाउंट पे करवाना चाहते हो, यहाँ पे हम एक रुपये एंटर कर देंगे, ठीक है। और यहाँ मैक्सिमम में मैक्सिमम में क्या है कि यहाँ पे आप अपने अकॉर्डिंग एंटर कर सकते हो, एक लाख दस हज़ार बीस हज़ार, मतलब जितना भी आप अपने अकॉर्डिंग एंटर कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद यहाँ मेक पेमेंट में आप क्या एंटर करना चाहते हो, कॉल टू, मतलब जो भी आप यहाँ पे बोलना चाहते हो, मेक पेमेंट, प्रोसीड पेमेंट, जो भी है वो आप यहाँ पे एंटर कर देंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे ईमेल और फ़ोन, यानी कि ईमेल यहाँ पे रिक्वायर रहेगा और फ़ोन नंबर भी रिक्वायर रहेगा। आप जिसको भी अपने प्रोफाइल का लिंक शेयर करोगे वो अगर पेमेंट करना चाहेगा तो उसको ईमेल आईडी अपनी फिलअप करना होगा, मोबाइल नंबर भी फिलअप करना होगा, ठीक। इसके अलावा आपने यहाँ पे कुछ भी नहीं छेड़ना है, आपने सिर्फ नॉर्मल अकाउंट क्रिएट करना है, नॉर्मल प्रोफाइल यहाँ पे क्रिएट करना है, ठीक है। मैं सिर्फ आप लोगों को नॉर्मल प्रोफाइल बता रहा हूँ जिससे कि हमारी lazypay लेटर की लिमिट बैंक में ट्रांसफ़र हो पाए, ठीक है। अगर आपको प्रॉपर पेज क्रिएट करना है तो वो भी आप क्रिएट कर सकते हो, कोई भी इशू नहीं है। यहाँ पे पेमेंट वगैरह की कोई दिक्कत नहीं आएगी, आप चाहे नॉर्मल पेज क्रिएट करो या फिर हाई फाई पेज क्रिएट करो। इसके बाद आपने क्या करना है, ऊपर देख सकते हो पब्लिश पेज का ऑप्शन आ रहा है, आप सिंपली इस पर क्लिक कर देंगे। इस पर क्लिक करने के बाद गाइस आपका जो पेज है वो सक्सेसफुली क्रिएट हो चुका है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हो कि हमारा जो यूजर नेम भी आ चुका है। इसके बाद कंटिन्यू का ऑप्शन आ रहा है, सिंपली कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे। अब कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद गाइस जो हमारा पेज है वो यहाँ पे क्रिएट हो चुका है। हमें कोई भी प्रोसेस नहीं करना पड़ा, सिर्फ हमने इस वेबसाइट पर साइन अप करा, यानी कि अपना अकाउंट क्रिएट करा। उसके बाद नॉर्मल प्रोसेस से हमने यहाँ पे एक पेज क्रिएट कर लिया, कोई भी हमें डॉक्यूमेंट यहाँ पे नहीं देना पड़ा, कुछ भी नहीं देना पड़ा, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हो कि हमारा जो पेज है वो यहाँ पे आ चुका, यानी कि हमने जो वीरेंद्र के सेवन का पेज यहाँ पे अप्लाई करा, क्रिएट करा, वो यहाँ पे ऑलरेडी आ चुका है। यहाँ पे देख सकते हो कि शेयर का ऑप्शन भी आ चुका है। आ रहा है, आपने सिंपली शेयर पे क्लिक कर देना। अब शेयर पे क्लिक करने के बाद गाइस ये हो गया आपके प्रोफाइल का लिंक, और ये सोशल मीडिया के अकाउंट अगर आप चाहो तो इन सोशल मीडिया पे इस लिंक को शेयर कर सकते हो, अदरवाइज आप सिंपली इसको कॉपी करेंगे। कॉपी करने के बाद गाइस आपने क्या करना है, चले जाना है अपने किसी भी टेलीग्राम या फिर व्हाट्सअप अकाउंट में। आप जैसे अपने टेलीग्राम या किसी भी व्हाट्सअप अकाउंट पे आ जाएंगे, उसके बाद गाइस आपने यहाँ पे अपने लिंक को कर देना है पेस्ट, जो आपने कॉपी करा था उसको पेस्ट करके सेंड पे कर देना है क्लिक। सेंड पे क्लिक करने के बाद गाइस आपके सामने इस प्रकार का पेज ओपन हो जाएगा, ठीक है, यानी कि आपका जो लिंक है यहाँ पे पेस्ट हो जाएगा। इसके बाद आपने क्या करना है, सिंपली कर देना है इस लिंक पे क्लिक। ये जो लिंक आ रहा है आपकी प्रोफाइल का लिंक है, आपने सिंपली इस वाले लिंक पे क्लिक कर देना है। कि यहाँ पे देख सकते हो कि हमारी जो प्रोफाइल हमने जो पेज क्रिएट करा है वो ओपन हो चुका है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हो मेरा नाम आ चुका है। यहाँ पे हमने जो प्रोफाइल फोटो ऐसे ही टेम्परेरी देखने के लिए लगा दिया था वो यहाँ पे आ चुकी है। इसके बाद यहाँ पे नीचे देख सकते हो नो मोर का ऑप्शन आ रहा है, आपने सिंपली इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इसके बाद गाइस आपके सामने इस प्रकार का ऑप्शन आ जाएगा, जो कि यहाँ पे देख सकते हो प्रोसीड टू पे का ऑप्शन आपके सामने आ जाएगा, ठीक है। तो आपने क्या करना है, सिंपली प्रोसीड टू पे पे कर देना है क्लिक। प्रोसीड टू पे पे क्लिक करने के बाद गाइस आपके सामने इस प्रकार का ऑप्शन आ जाएगा। अब गाइस ये आपका खुद का payment page है, ठीक है, आप खुद से भी पेमेंट कर सकते हो, कोई भी इशू नहीं है। इसके बाद यहाँ पे आप अपने अकॉर्डिंग अमाउंट एंटर कर लेंगे, ठीक है, आप जितना भी अमाउंट ट्रांसफ़र करना चाहते हो। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ का आपने ध्यान देना है कि भैया इस पे चार्जेस आपको काफ़ी ज़्यादा पे करने पड़ेंगे। अगर आप लोग इस साइट का यूज करते हो तो आपको कम से कम दस परसेंट के चार्जेस यहाँ पे देने पड़ेंगे, जो कि यहाँ पे देख सकते हो कि हमने हंड्रेड रुपये यानी कि सौ रुपये का अमाउंट एंटर करा और हमारा जो टोटल अमाउंट आ रहा है वो यहाँ पे एक सौ दस रुपये आ रहा है। अगर आपको बहुत ही ज़्यादा इमरजेंसी है तभी आप लोग इस साइट पे पेज को क्रिएट करके इस प्रकार का ऑप्शन यूज करें, यानी कि lazypay की लिमिट बैंक में ट्रांसफ़र करें। अदरवाइज आप दूसरी भी एप्लीकेशन देख सकते हो। यहाँ पे हमने कर दिया अमाउंट एंटर। उसके बाद यहाँ पे हमारी जो ईमेल आईडी है वो पहले से डली आ रही है। इसके बाद यहाँ पे एक मोबाइल नंबर एंटर करने के लिए बोला जा रहा है, जो कि ये रिक्वायर है, तो मैं सिंपली यहाँ पे कोई सा भी मोबाइल नंबर एंटर कर लेता हूँ। अब इसके बाद आप सिंपली मेक पेमेंट पे क्लिक कर देंगे। अब मेक पेमेंट पे क्लिक करने के बाद गाइस आपका जो पेज है वो लोड हो जाएगा और यहाँ पे पेमेंट के ऑप्शन सारे ओपन हो जाएंगे, ठीक है। अब गाइस ये जो पेज क्रिएट करा था ये आपका खुद का है, जो आपने लिंक शेयर करा ये भी आपका खुद का है। आप इस लिंक पे क्लिक करके पेमेंट करते हो तो ये आपके अकाउंट में ही जाने वाली है। अब गाइस यहाँ पे देख सकते हो कि आपको काफ़ी सारे ऑप्शन मिल जाएंगे, ठीक है, पेमेंट करने के लिए, जैसे गूगल पे, फ़ोन पे और card, UPI, बहुत सारे UPI एप्लीकेशन आ जाएंगे। नेट बैंकिंग, वॉलेट का भी ऑप्शन आप लोगों को यहाँ पे मिल जाएगा, ठीक है, जो कि यहाँ पे दिखा भी देता हूँ। वॉलेट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे देख सकते हो कि कितने सारे ऑप्शन आपको मिल जाएंगे। आप चाहो तो यहाँ से अमेजोन वगैरह का भी बैलेंस अपने बैंक में ट्रांसफ़र कर सकते हो, अपने खुद के पेज पे पेमेंट करके खुद ही ये अमाउंट बैंक में ट्रांसफर कर सकते हो। लेकिन हम यहाँ पे बात कर रहे हैं सिंपली lazypay Later की, तो हम सिंपली बैक करेंगे। इसके बाद गाइस यहाँ पे नीचे देख सकते हो कि आपको Pay Later का ऑप्शन मिल जाएगा, आप सिंपली Pay Later पे क्लिक कर देंगे। अब Pay Later पे क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पे देख सकते हो कि lazypay का एंड आईसीआईसीआई बैंक का जो Pay Later है, इन दोनों के ऑप्शन आपको इस पेज पे मिल जाएंगे। तो इस प्रकार से गाइस आपके पेज पे ही lazypay का ऑप्शन मिल जाएगा। अब आप लोग पेमेंट करना चाहो तो lazypay को सेलेक्ट करके ओटीपी को फिलअप करके यहाँ से पेमेंट कर सकते हो। आपकी जो भी पेमेंट है वो डायरेक्ट आपके वॉलेट में चली जाएगी। अब आपको इस यहाँ तक तो मैंने आप लोगों को बता दिया कि आपको कैसे इस वेबसाइट पे आके अकाउंट वगैरह क्रिएट करना है, किस प्रकार से पेज वगैरह बनाना है, किस प्रकार से lazypay का ऑप्शन आपको मिलेगा। अब गाइस यहाँ पे अगर आपको lazypay Later की लिमिट बैंक में ट्रांसफर करना है तो आपने सिंपली lazypay को सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपने ओटीपी को फिलअप करना है और सिंपली पेमेंट कर देना है। तो आपकी जैसे ही पेमेंट कंप्लीट हो जाती है उसके बाद आपका जो भी अमाउंट यानी कि आप जो भी पेमेंट करते हो वो आपके प्रोफाइल में शो होने लगता है। तो अभी मैं क्या करता हूँ कि चलिए दोबारा से मैं अपनी प्रोफाइल ओपन कर लेता हूँ और आपको बताता हूँ कि अगर आप पेमेंट कर देते हो इस लिंक पे क्लिक करके तो आपकी जो पेमेंट है वो कहाँ पे शो करेगी और आप उसको कैसे विड्रॉ कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने अपनी प्रोफाइल को कर लिया है ओपन। बात करते हैं कि अगर आप उस पेज पे उस लिंक पे क्लिक करके पेमेंट कर देते हो अपने बैंक में ट्रांसफर कैसे करोगे, तो उसके लिए आपने क्या करना है, यहाँ पे देख सकते हो थ्री लाइन का ऑप्शन आ रहा है, ठीक है। तो आपने सिंपली इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इस पे क्लिक करने के बाद गाइस आपने क्या करना है, यहाँ पे देख सकते हो वॉलेट का ऑप्शन आ रहा है, तो आपने सिंपली वॉलेट पे क्लिक कर देना है। वॉलेट पे क्लिक करने के बाद गाइस आपका जो भी अमाउंट होता है यानी कि आप जितना भी अमाउंट पे करते हो अपने लिंक पे क्लिक करके, वो आपके यहाँ पे अमाउंट इन वॉलेट में शो होने लगेगा, यानी कि ऊपर वाले ऑप्शन पे शो होने लगेगा। अब यहाँ पे बात करते हैं कि आपने पेमेंट भी कर दिया, आपका अमाउंट यहाँ पे शो होने भी लगा है। इसके बाद गाइस आप इस अमाउंट को विड्रॉ कैसे करेंगे, जो कि गाइस यहाँ पे देख सकते हो नीचे बोला जा रहा है सेटअप your wallet, ठीक है। यानी कि सबसे पहले आपको अपना वॉलेट यहाँ पे सेटअप करना पड़ेगा, उसके बाद ही आप लोग विड्रॉ वगैरह लगा सकते हो। तो हमने क्या करना है, सिंपली सेटअप पे कर देना है क्लिक। सेटअप पे क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पे सबसे पहले आपने क्या करना है कि यहाँ पे एक सिक्योरिटी पिन क्रिएट करना है। यहाँ पे देख सकते हो सेट your pin, आप बिना पिन के यहाँ से विड्रॉ नहीं ले सकते हो। तो सबसे पहले यहाँ पे हम क्या करते हैं कि एक पिन क्रिएट कर लेते हैं। तो सेट पिन का ऑप्शन आ रहा है, इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद जो हमारी रजिस्टर ईमेल आईडी है उस ईमेल आईडी पे एक ओटीपी सेंड कर दिया गया है। वो ओटीपी आप लोग सिंपली यहाँ पे फिलअप करेंगे। उसके बाद वेरीफाई ओटीपी पे क्लिक कर देंगे। अब वेरीफाई ओटीपी पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप फोर डिजिट का एक पिन सेटअप करेंगे। यहाँ पे मैं जो है एक फोर डिजिट का पिन सेटअप कर लेता हूँ, ठीक है। मैंने फोर डिजिट का पिन एंटर कर दिया। उसके बाद सेट पिन का ऑप्शन आ रहा है, इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद कन्फर्म पिन के लिए बोला जा रहा है, तो आप अपने पिन को कन्फर्म करेंगे। उसके बाद कंफर्म पिन का ऑप्शन आ रहा है, इस पर क्लिक कर देंगे। इस पर क्लिक करने के बाद गाइस आपका जो वॉलेट पिन है यानी कि सिक्योरिटी पिन है वो सक्सेसफुली क्रिएट हो चुका। अब इसके बाद गाइस यहाँ पे देख सकते हो कि विड्रॉवल इन्फॉर्मेशन के लिए बोला जा रहा है, यानी कि आप किसके थ्रू विड्रॉ लेना चाहते हो, withdraw to bank account, withdraw to UPI account. अब यहाँ पे गाइस आपको अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट करना है कि आपका जो इस पेज पे इस प्रोफाइल पे जो भी पेमेंट आती है वो किसके थ्रू, यानी कि आप अपने बैंक में ट्रांसफ़र करोगे या फिर किसी भी यूपीआई आईडी के थ्रू उसको अपने बैंक में ट्रांसफ़र करोगे। तो यहाँ पे अगर आप उसको बैंक में ट्रांसफ़र करना चाहते हो तो ऊपर वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, सेटअप का ऑप्शन आ रहा है, इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद इस सबसे ऊपर आप यहाँ पे बेनिफिशरी का नाम यानी कि आप अपना नाम डालेंगे। उसके बाद यहाँ पे अकाउंट नंबर और उसके बाद आईएफएससी कोड डाल के सिंपली सेव पे क्लिक कर देंगे तो आपका जो अकाउंट डिटेल है वो यहाँ पे सेव हो जाएगी। अदरवाइज आप इस अमाउंट को यूपीआई में ट्रांसफ़र करना चाहते हो तो यूपीआई वाले ऑप्शन पर आएंगे, यानी कि इसको टिक करेंगे और उसके बाद गाइस यहाँ पे एक यूपीआई आईडी एंटर करने का ऑप्शन आ रहा है। तो चलिए मैं यहाँ पे एक यूपीआई आईडी भी एंटर करके आपको दिखा भी देता हूँ, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे सिंपली एक यूपीआई आईडी अपनी एंटर कर दिया और यूपीआई आईडी एंटर करने के बाद सिंपली सेव पे क्लिक करेंगे। सेव पे क्लिक करने के बाद गाइस जो मेरा यूपीआई अकाउंट है वो सक्सेसफुली यहाँ पे ऐड हो चुका। अब इसके बाद गाइस ऊपर देख सकते हो कि आपका जो भी अकाउंट बैलेंस है यानी कि वॉलेट बैलेंस है, आप यहाँ व्यू पे क्लिक करेंगे और उसके बाद गाइस आपके सामने यहाँ पे आपका अकाउंट बैलेंस आ जाएगा, जो कि यहाँ पे देख सकते हो कि जो सेटअप का ऑप्शन था, विड्रॉवल सेटअप का ऑप्शन था, वो भी हट चुका। अब इसके बाद गाइस आपको यहाँ से मनी विड्रॉ करना है। आपके अकाउंट में जितना भी बैलेंस होता है सिर्फ आपको विड्रॉ पे क्लिक करना होता है और आपका जो भी अमाउंट है वो सक्सेसफुली यहाँ से विड्रॉ हो जाता है। फिलहाल गाइस काफ़ी आसानी से आप लोग इस प्रकार से lazypay Later की लिमिट बैंक में ट्रांसफ़र कर सकते हो। अब गाइस इसके बाद भी अगर ये साइट भी आप लोगों के लिए वर्क नहीं करती है तो भी गाइस आप लोग मुझे कमेंट करके बोल सकते हो। इसके बाद गाइस मैं आप लोगों के लिए एक और एप्लीकेशन बताऊंगा जिसपे कि आप लोग 100% फ्री में lazypay Later की लिमिट बैंक में ट्रांसफ़र कर सकते हो। उस पर सिर्फ आप लोगों को छोटा सा प्रोसेस करना है, एक अकाउंट क्रिएट करना है और एक ग्रुप क्रिएट करना है। आपको ग्रुप में सब्सक्रिप्शन ऐड करना है और सब्सक्रिप्शन के थ्रू आप लोग काफ़ी आसानी से lazypay से पेमेंट एक्सेप्ट कर सकते हो। पे आप लोगों को एक्स्ट्रा चार्ज भी नहीं देना है। तो अगर आप लोग चाहते हो कि मैं उस एप्लीकेशन पर आप लोगों को वीडियो बना के दूँ तो आप लोग मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए, ठीक है। ठीक है, आप लोग इस साइट को यूज करना चाहते हो तो आप लोग प्रोफाइल पेज वगैरह क्रिएट करके इसको यूज कर सकते हो अगर आप लोगों को ज़्यादा इमरजेंसी है तो।